हेलो एंड वेलकम तू हंडर पर्सेंट माज्स आज हम डिस्कुस करेंगी क्लास नाइंट और टेंथ का चाप्टर नंबर फिफ्टीन दाट इस प्रोबबिलिटी इसका हम पार्ट टू डिस्कुस करेंगे पार्ट वान में हमने इसकी बेसिक टर्म्स और कुछ बेसिक लेवल की कोश्चंस को डिस्कुस किया था आज मैं इस वीडियो में करवाऊंगे आपको थोड़े कॉम्प्लिकेटल कोश्चंस देखने में यह जितने डिफिकल्ट होते हैं उतने असान होते हैं सॉल्व करने आगा टाइम नहीं लोगी मैं आप सबका मुझे पता है आप सबके एक्जाम्स चल रहे हैं बट अगर आप 10-12 मिनट स्पेंड कर सकते हैं और यह वीडियो देख सकते हैं तो हो सकता है आपके लिए कोई कोश्चंस आपके काम आ जाए या आपके कोई टिप काम आ जाए तो इस वीडियो को लास तक जरूर देखियेगा आए वीडियो स्टार्ट करते हैं so starting with example no.4 as already three examples हमने previous video में discuss की थी तो यहां पर example no.4 में है 12 packets है salt के हर एक के उपर कितना मांग्ड है 2 kg मांग्ड है 12 packets है total ठीक है contain the following weights in kg of salt तो हर packet में इस तरह से दिया हुआ in kg weight है salt का Out of these packets, one packet is chosen at random तो क्या probability है that the packet chosen जो packet हमने उठाया है that contains more than 2 kg of salt मतलब उसमें 2 kg से ज़ादा salt है ठीक है? अब ये क्या है सारे kgs in kg of salt है total number of packets कितने हैं इस question के लिए 12 है probability of packet contains more than 2 kg of salt यही हमें find out करना है probability find out करनी है अब आप देखो किस-किस packet में ज़ादा है 2 kg से तो देखो ये 1, 2, अब यहाँ पर 3, 4, और ये 5 ठीक है? ये वाला नहीं लेना ये confusion के लिए दे रखा है क्योंकि उसने बोला है more than 2 kg अगर वो बोलता कि 2 kg और more than 2 kg फिर हम ये वाला भी consider करते इसलिए ध्यान रखना है तो कितने packets होगे? 1, 2, 3, 4, 5 total 5 packets जिसमें 2 किलों से ज़ादा है divided by total number of packets यानि कि 12 तो कई बचे इसका answer जो है वो 6 by 12 लिख के आएंगे तो वो गलत हो जाएगा तो ये छोटी-छोटी चीजे जो है वो probability की questions को जब आप attempt करते हो तो आपको धिहान रखनी होती है उसके बाद आगे example number 5 इन फुटबॉल मैच अ गोल कीपर of a team can stop a goal 32 times out of 40 shots by a team 40 shot मारती है एक team उसमें से जो गोल कीपर है वो 32 बार वो stop कर देता है गोल को मतलब गोल को होने ही नहीं देता गोल कीपर जो है अब हमें find out करना है probability that team can make a goal इसमें बच्चे क्या करके आएंगे गलत चीज करके आएंगे उसने पूछा है team can make a goal अब गोल होना चाहिए कितनी बार वो stop कर रहा है 32 times वो stop कर रहा है तो total shots by a team is 40 number of times goalkeeper can stop the goal 32 times stop कर रहा है और कितनी बार वो stop नहीं कर रहा है 40 में से 32 minus कर रहा है तो कितने आगे 8 बार यानि कि 8 बार जब कोई team shot कर रही है तो goalkeeper goal को रोक नहीं पा रहा है goal हो जा रहा है तो अब हमें find out करनी है probability of team can make goal तो total number of shots कितनी है 40 और number of times goalkeeper cannot stop goal तभी goal हो पाएगा अगर goal को stop नहीं कर पाएंगे तो कितनी बार 8 times तो 8 by 40 यानि कि 1 by 5 is the correct answer of this question गलती क्या करके आएंगे बच्चे इसमें लिखाएंगे सीधा 32 by 40 तो अपने question को ध्यान से read out जरूर करना है next example number 6 में move on करते हैं देखो यहाँ पर teachers and students are selected at random to make two teams of members each on sport day to participate in the event of tug of war एक कोई event organize किया है tug of war जिसमें teacher और student दोनों participate कर सकते हैं दो teams बनाने को बोला गया है अब number of volunteers are as followers teachers में से देखा जाएं तो male, female, male कितनी है 12, female 18 students में से male 20 है female 10 है तो हमें probability find out करनी है कि person जो choose किया गया है at random is a male teacher and is a female student तो पहले देख लेती है total number of volunteers कितने कितने है total number of teachers कितने है 12 plus 18, 30 हो गए students कितने है 20 plus 10, 30 हो गए पहले तो total number निकाल लेते हैं अब हमें निकालना है probability that the person chosen जो है वो एक male teacher है तो male teacher ये teachers वाला ब्लोक है male teacher कितने है 12 है तो ये हो गया 12 divided by total number of teachers कितने है 30 है ठीक है तो ये इस question का answer है इसकी चाहे आप cutting कर सकते हो तो 6 2s are 12 6 5s are 30 तो 2 by 5 इसका answer है next आगया probability that it's a female student तो female student कितनी है 10 है तो ये यहाँ पर आगया 10 divided by total number of students कितनी है 30 तो 0 से 0 कट गया तो 1 by 3 is the required answer of this question next questions पर move on करें है example number 7 देखिए अब यहाँ पर है 3 coins are tossed simultaneously 150 times तो total number of times 3 coins are tossed is 150 तो ये तो सबसे पहले लिखना होता है with the following frequencies of different outcomes यहाँ पर number of tails अगर 0 tail कितनी बार आई है 25 times 1 tail 30 times 2 tail 32 times 3 tail 63 times ये आपको table already question में given है compute the probability of getting सबसे पहला पूछा है at least 2 tails at least का मतलब क्या होता है at least का मतलब होता है 2 tails का मतलब 2 तो होनी चाहिए 2 से जादा भी हो सकती है 2 से जादा का मतलब क्या है 3 मतलब ये ही हो गया तो 2 वाली frequency और 3 वाली frequency को plus कर दिना है frequency को plus करना है ठीक है तो 2 वाली frequency क्या है 32 plus 63 divided by total number of total number of times 3 coins are tossed that is 150 ठीक है एक बार दुबारा से सुन लीजिए at least 2 tails का मतलब है 2 तो होनी चाहिए 3 भी आ सकती है ठीक है at least का मतलब ये होता है तो उसको plus कर देंगे तो we will get here 95 divided by 150 अब इसको आप 5 के table पे cancel कर दीजिए तो 5 1s आ 5 9s आ then 5 के table पे 30 पे 19 by 30 जो है वो first part का answer है ठीक है next second part exactly one tail exactly में तो बहुत ही simple है तो one tail का मतलब है इसकी frequency कितनी है 30 तो 30 divided by 150 इसको cancel करेंगे तो you will get 1 by 5 तो ये इस question का required answer है next example number 8 while working out a question on probability it was found that there were 286 letters बन सकते हैं English alphabets के एक probability का question डिसकोस कर रहे थे उस पे 286 letters बना सकते हैं तो total letters कितने होगे 286 दिएगे the following observation of occurrence of each letter अब यहाँ पर occurrence of each letter का मतलब है देखो A कितनी बार आया 70 times B 14 times E 26 times यह कुछ दे रखे R 40 times and I 36 times and other letters not including vowels का मतलब है इसमें vowels नहीं होगे तो 100 times other letters आ रहे है क्या probability है कि वो एक vowel letter होगा और non-verval letter होगा तो vowels कौन-कौन होते हैं सबसे पहला question तो vowels होते हैं हमारे E, I, A, E, I, O, U These are our five vowels in English alphabets Total number of alphabets कितने होते हैं? 26 26 में से यह 5 हमारे vowels होते हैं A, E, I, O, U अब सबसे पहले case में वोवल letters की probability निकालनी है तो A को लेंगे फिर E को लेंगे और I को लेंगे है ना? तो A, E, I यह तीन ही दिये कर रहे हैं यह तो not including vowels थे तो इन तीनों की frequency को plus कर देंगे 70 plus 26 plus 36 divided by 286 यह question का answer है इसको add on करेंगे 6 plus 6, 12 1 carry 3 plus 1, 4 4 plus 2, 6 6 plus 7 that is 132 divided by 286 इसको cancel out कर सकते हैं 2 के table पे करिए 2 के table पे cancel out करेंगे तो हमारे पास आजाएगा 66 नीचे आजाएगा 143 इसको आप 11 के table पे cancel out कर सकते हैं 6 के table पे 11 1s आ और 3s आ तो 1st part का answer है 6 by 13 वो अपनी मर्जी से जिस मर्जी टेबल पे cancel out कर सकते हैं 2nd part है non-verbal letters non-verbals कौन-कौन से हैं तो non-verbals है B ठीक है R ये तो non-verbals हो गए and ये भी others भी लेने हैं क्योंकि इसमें भी क्या है vowels नहीं है तो क्या-क्या प्लस करेंगे 14 plus 40 plus 100 divided by 286 ठीक है इनको plus करो तो ये आगया हमारे पास 140 plus 14 तो ये आगया total 154 divided by 286 2 के टेबल पे cancel out करो 2 7 सा 14 2 7 सा 14 then 143 77 और 143 फिर से 11 के टेबल पे 7 और ये 13 तो answer is 7 by 13 first part का answer है 6 by 13 second part का answer है 7 by 13 तो इस तरह से आपको इन questions को ध्यान से पढ़कर solve करना होता है So आज की वीडियो के लिए इतना ही So I hope अब आपको clear हो गया होगा कि आप कहां-कहां mistakes करते हैं और कैसे हमें उन mistakes को avoid करना है एक और part बनाऊंगी probability का part number 3 जिसमें मैं इससे भी साथ complicated questions को discuss करूंगे आपके साथ तो कोई भी वीडियो हमारे इस चानल का और इस important chapter का miss ना करने के लिए आप हमारे चानल को subscribe ज़रूर कर लीजिए और bell icon को भी हिट कर लो ताकि वीडियोस की जो notification होती है वो आप तक सबसे पहले पहुँच रहे है तब तक आप इसको practice करिए revise करिए have a nice day